हेलो एवरीवन, मैं हूं आदित्य और आप देख रहे हैं TheCodingArc. आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कैसे हम लोग कर सकते हैं सर्वर साइड वैलिडेशंस इनपुट का। तो एक बार हमने इनपुट को ले लिया तो कैसे देख सकते हैं वो सही फॉर्मेट में है या नहीं है एंड ऑल। तो उसके लिए आ, हम लोग यूज़ कर रहे हैं पहले Joi, जो एक प्लगइन है जिसके थ्रू हम लोग चेक कर सकते हैं कि वो सही फॉर्मेट में है या नहीं है। तो अगर कैसे यूज़ करने जानना है तो ये वीडियो आके देखते रहिए। सो, पहले हम लोग यूज़ करने वाले जो प्रोजेक्ट हमने लास्ट वीडियो में बनाया था जो कि नोड मेलर के ऊपर था। अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो जाकर देख लीजिए, बहुत अच्छा वीडियो बना है। एंड उसमें हमने देखा था कैसे नोड मेलर को यूज़ करके हम लोग मेल भेज सकते हैं यूजिंग Node.js. एंड तो एक बार आपने गिट से क्लोन कर दिया वाला प्रोजेक्ट, आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। आपको क्या करना है, आपको सिंपली आ जाना है ऑथ कंट्रोलर में। तो ऑथ कंट्रोलर में आपको देख सकता है कि यहाँ पे हमने रिक्वेस्ट से हमने ईमेल, यूज़र नेम और पासवर्ड हमने एक्सट्रैक्ट कर लिया है, लेकिन इसको validate करेंगे कैसे? तो validate करने के लिए हम हम यूज़ कर सकते हैं एक प्लगइन जो कि Joi है। तो उसको इंस्टॉल करने के लिए हमको लिखना पड़ेगा N P M I Joi. तो एक बार हमने ये लिखा तो थोड़ा टाइम लीजिए और इंस्टॉल हो जाएगा। ये इंस्टॉल हो गया। देन हमें करना क्या है कि एक नया हमें फाइल बनाना पड़ेगा, that is called validators. Okay, validators dot J S. यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, हम लोग Joi को इंपोर्ट कर सकते हैं। So const Joi is equals to require Joi. तो अभी हमें यहाँ पे एक, एक बनाना पड़ेगा एक वेरिएबल। तो लेट्स कॉल इट कॉन्स्ट, अगर ये साइन अप करे तो साइन अप स्कीमा। हम यहाँ पे भी कैमल केसिंग फॉलो कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमें एक बनाना पड़ेगा ऑब्जेक्ट। तो किसका ऑब्जेक्ट बने, Joi का ऑब्जेक्ट। सो Joi डॉट ऑब्जेक्ट, और हम इसके अंदर कुछ पास करेंगे, एक कुछ पैरामीटर्स पास करेंगे। दैट इज़ हम बॉडी से जो एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, तो एक्सट्रैक्ट हम कर क्या रहे हैं बॉडी से। अगर ऑथ कंट्रोलर में जाएंगे तो हमें मिल रहा है यहाँ पे ईमेल, नेम और पासवर्ड। तो अगर हम ले रहे हैं ईमेल ले रहे हैं, तो एक बात का ध्यान रखिए, अगर जो भी आप इसमें पास करेंगे इसका स्पेलिंग जो है वो एग्जैक्ट सेम होना चाहिए। अगर ईमेल ईमेल यही आ, इसका फील्ड का नेम होना चाहिए। सो ईमेल, तो इसका होगा क्या, इसका होगा Joi डॉट एक ईमेल नॉर्मली एक स्ट्रिंग होता है, राइट। तो हम पहले इसको चेक करेंगे स्ट्रिंग है या नहीं। अगर स्ट्रिंग है देन ये एक ईमेल होना चाहिए, ईमेल है देन ये रिक्वायर्ड एक फील्ड है, क्योंकि भरना ही भरना है तो अकाउंट नहीं बनने वाला। सो हम क्या करेंगे, रिक्वायर्ड और ये दे देंगे। ये आपका बन गया पहला फील्ड। इसके बाद हम कर सकते हैं नेम। तो नेम भी एक तुम्हारा स्ट्रिंग है, तो हम लोग करेंगे Joi डॉट स्ट्रिंग, और उसके बाद ये भी एक रिक्वायर्ड है, सो रिक्वायर्ड डन। फिर पासवर्ड, पासवर्ड ये भी एक स्ट्रिंग होगा हमारा, डॉट स्ट्रिंग, और ये भी हमारा रिक्वायर्ड है। ओके, बट हम चाहें तो पासवर्ड में हम लोग रख सकते हैं, एक रेजेक्स दे सकते हैं। रेजेक्स क्या होता है, रेगुलर एक्सप्रेशन होता है, जिसमें हम बोल सकते हैं कि कौन-कौन सा कैरेक्टर्स उसमें यूज़ कर सकते हैं, उसका रेंज क्या, कहाँ से कहाँ तक, नंबर्स में कितना होना चाहिए, उसका मिनिमम जो साइज़ है वो कितना होना चाहिए, तो वो वो सब भी हम लोग यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं। अगर आपको चाहिए मिनिमम एट कैरेक्टर्स का एक पासवर्ड होगा तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा मिन एक फंक्शन डॉट और यहाँ पे एट अंदर जितना लेंथ का चाहिए मिनिमम उतना का आप नंबर लिख देंगे अंदर पे, तो वो हो जाएगा। एक बार वो हो गया तो हमें अगर पैटर्न में मैच कराना है कि इसके बीच में होना चाहिए या फिर उसमें ये कैरेक्टर्स हो सकते हैं, स्पेशल कैरेक्टर्स कौन-कौन से हो सकते हैं, हमको मैच कराना है, तो हम क्या कर सकते हैं, हम लिख सकते हैं पैटर्न और डॉट दे दीजिए और उसके अंदर ऐसे पैरेंथेसिस और यहाँ पे लिखेंगे न्यू रेज एक्सप्रेशन और इसके अंदर आपको जो भी जैसा भी चाहिए इसके अंदर मेंशन कर सकता है। तो मैं इस इधर एक एग्जांपल वाला जो भी नॉर्मल पासवर्ड्स ले लेता है वो मैं यहाँ पे एक बार मेंशन कर लेता हूँ। जैसे कि ए टू जेड लेगा, capital A to capital Z लेगा, उसके बाद आपका ज़ीरो टू नाइन ले लेगा, उसके बाद आपका स्पेशल कैरेक्टर्स जितना है आप दे सकते हैं यहाँ पे। और एक बार यह तो आपका पैरेंथेसिस तो दे सकता है, फिर अंडरस्कोर, फिर आपका ये क्लोज, और उसके बाद आपका होगा मिनिमम जो लेंथ होना चाहिए, आप यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा आपको लेंथ कितना चाहिए। मिनिमम आपको एट चाहिए, मैक्सिमम आपको थर्टी चाहिए, ठीक है। तो ये बन गया आपका एक रेगुलर एक्सप्रेशन। और अगर आपको ये समझना है तो आप एग्जैक्टली ये टू ये सेम कॉपी कर सकते हैं, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, गिटहब का लिंक वहाँ से ले सकते हैं आप, ठीक है। तो एक बार ये हो गया तो डन, हमारा जो भी आ, बनाना था हम बना चुके हैं। अभी इसको बस एक्सपोर्ट करना है। जैसे हर हर एक मॉड्यूल का एक्सपोर्ट करना पड़े तो हम लिखेंगे module dot exports is equals to, हम इसको साइन अप स्कीमा, डन। ये एक बार हो गया तो हमें जाना है अपने ऑथ कंट्रोलर में और यहाँ पे इसके बाद ही लिख लेते हैं कॉन्स्ट साइन अप रिक्वेस्ट। ये मैं ऐसे ही नाम दे रहा हूँ, आप कुछ भी नाम दे सकते हैं, ऐसा कुछ कंपलसरी नहीं यही नाम से कर रहे हैं। फिर हमें कॉल करना है जो हमने बनाया था साइन अप स्कीमा को, तो साइन अप स्कीमा यहाँ पर आ गया, आप ऑटो कंप्लीट में आप डाल देंगे, ओके। इंपोर्ट भी हो गया अपने आप। डॉट validate एसिंक, इसके अंदर हम पास क्या करेंगे, इसके अंदर हम पास करेंगे रिक्वेस्ट डॉट बॉडी, ठीक है। तो रिक्वेस्ट डॉट बॉडी तो हमारा पास करेंगे और ये जो है ये एक एसिंक फंक्शन मतलब अवेट लिखना पड़ेगा हमको, ठीक है। तो ये हो गया और अगर ये validate हो गया तो हमारा कोई एरर नहीं आएगा। अगर validate नहीं हुआ तो ये हमें एरर थ्रो करेगा। फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर मैं यहाँ पे N P M run dev कर दूँ, ये स्टार्ट हो जाएगा। इन दैट टाइम मैं पोस्टमैन भी ओपन कर लेता हूँ एंड आप देख सकते हैं कि मेरा पोस्टमैन ओके खुल गया। So in this auth A P I okay not this one, अगर हाँ ये वाला हमने बनाया था लास्ट वीडियो में। अगर मैं यहाँ पे कोई एक फील्ड कुछ भी पास नहीं कराता, ओके अगर कुछ भी पास नहीं कराता मैं, आप बस यहाँ पे सर्वर को एक बार देख लेना कि हो क्या रहा है ये सर्वर में, राइट। तो अगर मैं सेंड कराऊँ तो यहाँ पे पहले तो कुड नॉट गेट रिस्पॉन्स आ गया, मतलब सर्वर क्रैश हो चुका है अपना। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो एरर आ गया कि ये, क्योंकि ये एरर थ्रो किया है Joi ने, तो हमें उसको ट्राई और कैच ब्लॉक के अंदर इसको रखना पड़ेगा। तो what we have to do is, इसको हम बंद करते हैं पहले, ये जो पार्ट है हम इसको लिख देते हैं पहले एक ट्राई पार्ट और एक कैच पार्ट, इसके अंदर ई आर आर, ओके। अगर यहाँ पे हम लोग ओके हम एक का, काम करते हैं, पूरा ही इसको यहाँ से उठाते हैं एंड डन, और शिफ्ट एफ हो गया अपना, एक बार हो गया। तो अभी एरर के अंदर जाएंगे हम लोग, क्या करेंगे कि पहले हम लोग चेक करेंगे ये Joi का एरर है भी या नहीं है। तो अभी इसके लिए क्या आता है, अ, होता है if E R R dot is Joi I guess is equals to true, return response dot status 404 dot JSON. अब कुछ रिटर्न करा नहीं रहा है बट 404 आया, इससे पता चल जाना चाहिए हमको। तो what if हम लोग अभी भेजें तो ओके हमको 404 आ चुका है। तो, अ, जब भी हमारा कुछ एरर आता है देन, अ, Joi क्या करता है, अपना E R R dot is Joi में ट्रू सेट कर देता है, जिससे हमें पता चल, चल सकता है कि ये Joi का एरर है, Joi ने थ्रो किया है एरर, या फिर मल्टीपल फंक्शंस हो सकता है। तो कौन सा एरर पता करने के लिए हम लोग ऐसा टाइप का करते हैं, राइट। एक बार ये हो गया तो अभी अगर आप, मैं यहाँ पे दिखा दूँ, अगर मैं इसको सारा सही से दूँ और इसको सेंड करूँ तो मुझे अभी 404 आ रहा है, क्यों आ रहा है, लेट मी चेक। एक बार ना मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, अम, के बाहर ही कर लेता हूँ, बेटर रहेगा। Console dot log E R R, और इसके बाद अगर मैं इसको फिर से सेंड करूँ तो हमारा 404 आया, क्यों आया ये देखते हैं एक बार। पासवर्ड विद, अच्छा मैंने यहाँ पे पासवर्ड और वहाँ पे मैंने लिख रखा है, अम, okay password is pass and minimum हमने 8 दिया था, तो, अ, मैंने 1 2 3 4 5 6 7 8 9 एंड 0। तो अभी देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पे बोल दिया कि मिनिमम 8 वाला वो हो नहीं पा रहा, तो हमें वो करना ही पड़ेगा। तो एक बार हो गया, तो अभी सेंड करेंगे हम लोग, तो मेल भेज दिया होगा एक्चुअली उसने, और यहाँ पे 200 ओके आ गया, राइट। तो this is how we do validations. अगर कुछ गलत हो रहा है तो आप कर सकते हैं। और Joi को अगर देखना है तो आप गूगल में सर्च भी कर सकते हैं कि Joi N P M, और उसके ऊपर बहुत सारी चीज़ आपको मिल सकता है। देखिए Joi N P M, और ये देखिए ये तो बैक एंड में आप यूज़ कर सकते हैं, और फ्रंट एंड में भी आप चाहें तो और एक चीज़ है कि यप नाम का एक और है, that is Y U P, okay yup N P M पहला लिया रहा है। तो ये एक Joi है, आ, इसका डॉक्यूमेंटेशन ए पी आई सारा आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। आ, तो देख सकते हैं इसी सेम तरीके से हम लोग यूज़ कर सकते हैं और बहुत सही चीज़ है। और अगर आपको एक इंटीजर पास कराना है तो वो है नंबर, यहाँ का नाम है। और यप में भी सिमिलर काइंड ऑफ आपको चीज़ ही मिलता है, ये भी सेम ही टाइप का मिलता है। और आप कुछ भी इससे बना सकते हैं, बढ़िया वैलिडेशन बना सकते हैं आप। और अगर डिपेंडिंग एक ही स्टेटमेंट में आप मल्टीपल चीज़ों को कर सकते हैं, जैसे कि आपने देखा अगर मैंने कुछ भी गलत चीज़ का दे दिया data, so what it will do is relevant नाम मैसेज एक हमको प्रोवाइड करता है कि प्रॉब्लम क्या है। तो इससे आप यूज़र को भी दिखा सकते हैं, वो समझ भी जाएगा। बहुत ईजी तरीके से आप हैंडल कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा लाइन का कोड ऐड करना पड़ नहीं रहा। आपने जो स्कीमा लिखा है उसके तरीके से ही आपको यहाँ पे जो भी है यहाँ पे मेंशन कर देना है और ये आपका रेडी हो जाएगा, राइट। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा एंड समझ में आएगा कैसे आप बना सकते हैं ये सब। एंड अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। Thank you.